नमस्कार, कैसे हो मेरे नौजवान साथियों? बिल्कुल आप सभी का स्वागत है वापस पुनः आपके अपने Magic Show 2.0 में। बहुत उपार्जित अवकाश की बात कर ली है, चिकित्सा प्रमाण पत्र की बात कर ली है, काफी सारी चीजें हमने इस Magic Show के दौरान कर ली है जो एक शॉर्ट नोट्स के तौर पर आपके लिए फायदेमंद है। मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच छः मिनट, मिनिमम दो से तीन मिनट का एक ऐसा शो जो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेशन रखने वाला है और बड़ा इंफॉर्मेटिव रहने वाला है। आज के शो की बात करें तो आज हम क्या देखेंगे कि अवकाश जो दिया जाता है उस अवकाश के लिए वेतन किस प्रकार दिया जाएगा, यानी प्रत्येक अवकाश के लिए देय अवकाश वेतन की राशि, पूरे रूल्स, कौन से रूल्स में इसको सेट किया गया है और कौन से रूल्स से इसको रिलेट किया गया है उसके बारे में यहाँ पर देखते हैं। सभी साथी एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दें फटाफट तरीके से, ताकि चीजें बेहतरीन तरीके से रह पाए। तो देखिए, प्रत्येक अवकाश के लिए, प्रत्येक अवकाश के लिए देय अवकाश वेतन की राशि नियम नंबर सत्तानवे को रिलेट करती है। नियम नंबर सत्तानवे में यह बात की गई है, प्रत्येक अवकाश के लिए देय अवकाश वेतन की राशि। अब प्रत्येक अवकाश के लिए देय अवकाश वेतन की राशि का क्या सिनोमिनन है, क्या फेनोमिनन है, कैसे चीजें रिलेट होंगी, देखिए। सत्तानवे में, सत्तानवे एक, उपार्जित अवकाश में वेतन। देखिए उपार्जित अवकाश में वेतन कैसे मिलेगा। देखो अवकाश, उपार्जित अवकाश होता है ना, अवकाश पर जो व्यक्ति जाएगा वो वेतन इस प्रकार प्राप्त करेगा जो अवकाश पर जाने से पूर्व प्राप्त कर रहा था। समझिए मेरी बात, आप ऑन ड्यूटी थे जब आपको जो पैसा मिल रहा था वही पैसा आपको उपार्जित अवकाश के दौरान मिलेगा। यानी अवकाश पर एक कर्मचारी वह वेतन प्राप्त करेगा जो अवकाश पर जाने से पूर्व प्राप्त कर रहा था, किंतु यदि वह अतिरिक्त कार्य या दोहरा कार्य करने के कारण विशेष वेतन प्राप्त कर रहा था तो वह नहीं दिया जाएगा। ठीक है, कोई उसको अतिरिक्त वेतन दिया जा रहा था विशेष कार्य के लिए, तो विशेष कार्य के लिए जो अतिरिक्त वेतन दिया जा रहा था वो नहीं दिया जाएगा। नॉर्मल पोस्ट पर उसको जितना सैलरी मिल रही थी वो सैलरी उसको उपार्जित अवकाश के दौरान भी मिलेगी। यह है उपार्जित अवकाश में वेतन सत्तानवे। दूसरा आता है अर्ध वेतन और अधे वेतन। अर्ध वेतन और अधे वेतन अवकाश में, अर्ध वेतन और अधे अवकाश में वेतन किस प्रकार मिलेगा, तो देखिए इस अवधि में कर्मचारी अवकाश से पूर्व प्राप्त वेतन की आधी राशि या उनसठ हजार रुपए जो भी कम हो प्राप्त कर सकेगा, परंतु चिकित्सा और अध्ययन के मामले में रुपए उनसठ हजार की सीमा लागू नहीं होगी। ठीक है, देखो उनसठ हजार, मान लो किसी की सैलरी बहुत ज्यादा है तो उनसठ हजार से कम तो जितना है उतना आधा मिलेगा ही मिलेगा, आधी मिलेगी पर उनसठ हजार से ज्यादा नहीं मिलेगी। समझ रहे हो आप मेरी बात? किसी की सैलरी डेढ़ लाख है तो पिचहत्तर हजार नहीं, तो पूर्व प्राप्त वेतन की आधी राशि, मान लो आपको चालीस हजार मिलते थे तो बीस हजार रुपये मिलेंगे, पचास हजार थे तो आपको पच्चीस हजार मिलेंगे, तीस हजार, साठ हजार थे तो आपको तीस हजार मिलेंगे, नब्बे हजार थे पैंतालीस हजार मिल जाएंगे, एक लाख थे तो पचास हजार मिल जाएंगे, एक लाख बीस हजार थे तो साठ हजार नहीं मिलेंगे, उनसठ हजार ही मिलेंगे, मैक्सिमम फिफ्टी नाइन थाउजेंड ही मिलेंगे। पर दो जगह चिकित्सा और अध्ययन के मामले में, उनसठ हजार की सीमा लागू नहीं होती, या तो आप किसी मेडिकल लीव पर हो या किसी अध्ययन करने जा रहे हो आप, उस मामले में ये लागू नहीं होगा। उसके बाद है रूपांतरित अवकाश। रूपांतरित अवकाश में वेतन किस प्रकार मिलेगा? इस अवकाश में कर्मचारी उपार्जित अवकाश के समान ही वेतन प्राप्त करेगा। किसके प्रकार? उपार्जित अवकाश के में जिस प्रकार वेतन मिलता था उसी प्रकार यहां पर भी आपको वेतन मिलेगा। एक है असाधारण अवकाश, इसमें कैसे वेतन मिलेगा? इसमें अवकाश में कर्मचारी को किसी प्रकार का अवकाश वेतन दे नहीं होगा। विश्राम काल में कर्मचारी को कर्तव्य के समान वेतन दिया जाएगा, क्योंकि विश्राम काल में आपको पता है कर्मचारी को कर्तव्य पर ही माना जाता है। तो असाधारण अवकाश में किसी प्रकार का वेतन दे नहीं होगा। रूपांतरित अवकाश में जो वेतन है वो उपार्जित अवकाश के दौरान दिया जाएगा। उपार्जित अवकाश में जो वेतन है, जो उसको पहले जितना पैसा मिल रहा था ऑन ड्यूटी में उतना पैसा मिलेगा। उसके बाद अध्ययन और चिकित्सा वाला, उसके बाद जो अर्ध वेतन और अधे अवकाश में वेतन है वो जितना भी उसको पेमेंट मिल रहा है उसका आधा मिलेगा, परंतु उनसठ हजार से ज्यादा नहीं मिलेगा। कि ज्यादा नहीं मिलेगा, फिफ्टी नाइन थाउजेंड से ज्यादा नहीं मिलेगा। ठीक है साथियों, तो ये आपका आज का नियम नंबर 97 का एक Magic Show, जिसमें आपको जो भी प्रश्न पूछे जाए यहाँ से, उम्मीद करूंगा कि अब गलत नहीं होंगे। सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करें और बेहतरीन तरीके से चीजों को जोड़ने की कोशिश करें। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत साथियों।